सुधीर चौधरी को चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए। अगर वो सौ करोड़ के तिहाड़ी वाला काम नहीं किए होते तो आज हम जनता का जो टमाटर महँगा पर सवाल करना चाह रहे थे वो बेधड़क कर पाते।
हाँ। हम्म। हम्म।
बिक रहा कलम और अखबार क्यों, अपनी ही किसी खता से पूछ लो, मार्केट पड़ी हुई है शांत क्यों, वोट देने की खता से पूछ लो।
हाँ।
मीन्स देखिए लाल लाल होता है, मैडम भी लाल लाल हो गई हैं, नहीं तो पहले धूल मिट्टी से सड़कों पर सिलेंडर लेके बैठती थी तो धूल मिट्टी लगता था, अब कहाँ लग रहा है?
हाँ।
मेरा कहना यह है, ये अब तो नहीं दिख रहा है उनको, सिलेंडर नहीं दिख रहा, महँगाई नहीं दिख रही, दाल नहीं दिख रहा, आटा नहीं, नहीं तो ये आलू प्याज टमाटर का माला पहन के सड़कों पर बैठते थे। तिहाड़ी माना क्यों जाता है यार, क्या बात करो यार। औरतों का जो निर्वस्त्र करके न्यूड परेड कराया गया था उस पर एक लफ्ज नहीं बोल रही हैं ये, फ्लाइंग किस पर बार बार बोल रही हैं, फ्लाइंग किस फ्लाइंग किस। अरे तुमको इस बार ऐसा फ्लाइंग किस देंगे हम जनता कि तुम कहीं नजर नहीं आओगे, तुम्हारी सीटें नहीं दिखेंगी। इतना स्मृति जी सदन में लगी हो ऐसा नागिन डांस करने कि मैं तेरी दुश्मन, दुश्मन तू मेरा, मैं नागन तू सपेरा। चौराहे पर एक बार आ जाओ तो जाने, अच्छे दिन हमारे ले आओ तो जाने, दो करोड़ रोजगार दिलाओ तो जाने, न दंगा फसाद कराओ तो जाने।
कलीम जी, मीडिया को लेकर जो है लगातार सवाल उठते हैं। अभी हाल ही में सुधीर चौधरी का एक वीडियो वायरल हो रहा है स्मृति, हाँ देखा आपने?
टमाटर वाला, हाँ।
क्या कहना चाहते हैं ऐसे जब जवाब मिलते हैं वापसी?
ऐसे जवाब मिलते हैं तो वैसे जो सुधीर चौधरी को चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए। अगर वो सौ करोड़ के तिहाड़ी वाला काम नहीं किए होते तो आज हम जनता का जो टमाटर महँगा पर सवाल करना चाह रहे थे वो बेधड़क कर पाते, क्यों नहीं कर पाए?
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
अगर नहीं, अगर गिल्टी ना होते तो वहाँ पर ये खामोश नहीं हो पाते ना उस सवाल पर, स्मृति जी को घेर लेते, पर घेर नहीं पाए। तो इसका मतलब साफ है कि आपने जो गलती करी थी उस गलती पर आपने खामोश रहने का मतलब आपको ये मिल गया ना।
हाँ।
नहीं घेरती क्या नौकरी बचती उनकी?
तो
फिर आ गए तुम बकचोदी करने के लिए। मैं नौकरी की बात ही नहीं कर रहा हूँ भाई, मेरा एक ही बात है कि जनता को जागरूक होना चाहिए। आज और जनता जागरूक भी है, मैं खुद घूम रहा हूँ और मैं सबको बता रहा हूँ और हम जनता भी कह रहे हैं, घूम घूम के पोलिंग बूथ से एक आवाज़ निकलेगी कि अजी झूठ बोलकर कहाँ जाइएगा, जहाँ जाइएगा मुझे पाइएगा, अजी झूठ बोलकर।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
और जनता और 24 में हर पोलिंग बूथ से कह रही है कि चौराहे पर एक बार आ जाओ तो जाने, अच्छे दिन हमारे ले आओ तो जाने, दो करोड़ रोजगार दिलाओ तो जाने, न दंगा फसाद कराओ तो जाने, अजी लाख जुमलों में छुप जाएगा, अग्निवीर बनाकर न बच पाइएगा, अजी झूठ बोलकर कहाँ जाइएगा। तो हम जनता जो है ना अब बैठ गए हैं जिस सोशल मीडिया की सीढ़ी पर चौदह में वो सोशल मीडिया की सीढ़ी चढ़ के चढ़े थे ना, उस सोशल मीडिया की सीढ़ी सीढ़ियों पर हम जनता बैठ गए हैं अपने जूतों में तेल लगा करके। और ये क्योंकि ये जो जूता है हमारा वोट है, और इस जूते में तेल चुनाव आयोग लगाता है जो काला स्याही लोकतंत्र का होता है, वही हम लेकर बैठे हैं।
पर आप ये बताएं, हम्म,
हमारे पास वही जनता के पास एक वोट का ही अधिकार है, उस अधिकार का इस्तेमाल सही जगह करेंगे और इस झोला छाप प्रधानमंत्री को झोला पकड़ा देंगे।
पर कलीम जी अभी बात हम प्रधानमंत्री के कार्यकाल पर भी आएंगे, बात हम सुधीर चौधरी पे कर रहे थे।
जी बोलिए। हम्म।
आप जो स्मृति ईरानी ने उन्हें जवाब दिया है, जो जवाब दिया है, आप सही मानते हैं उस जवाब को या आप किसकी साइड हैं, ये मैं पूछना चाहता
नहीं सुधीर जी बिल्कुल। मैं साइड जनता, मैं जनता हूँ।
हूँ। हम्म, हाँ, जनता को क्या लगता है कि पत्रकार को जो जवाब दिया वो सही था या पत्रकार का सवाल सही था, ये आप बताइए।
जनता किसके साथ? बिक रहा कलम और अखबार क्यों, अपनी ही किसी खता से पूछ लो, मार्केट पड़ी हुई है शांत क्यों, वोट देने की खता से पूछ लो।
हम्म,
तो ये हम जनता ने पूछ लिया, आपस में समझ लिया है और हमको समझ में आ गया है कि आज कलम, क्योंकि लोकतंत्र की बर्बादी के तीन लोग जिम्मेदार होते हैं, एक बिका हुआ कलम और एक दूसरी सोई हुई जनता और मरा हुआ विपक्ष।
हम्म, हम्म, हम्म।
ये तीनों दिख रहा था ना, अब जनता जाग गई है, अब विपक्ष भी देख रहे हो, अब दिखता दिख ही रहा है। तो ये पक्का है कि जब समाज में जागरूकता होती है तो जो तानाशाह होता है वो घबराता है।
क्या आपको लगता है कि वो सवाल पर्सनल था कि आपके घर में भी टमाटर पे चर्चा होती है क्या? हंस क्यों रहे हो, ये सवाल था उनका, बताइए।
देखिए, हम एक बात, हमको हंसी इस बात की आ रही है कि जो जो जिस बहन जी की आप बात कर रहे हैं, हम तो भाभी कहते हैं, आप बहन जी कहते हैं, कहते होंगे, स्मृति ईरानी जी की बात कर रहा हूँ, क्योंकि वो बॉम्बे से आती हैं, जुबिन ईरानी बॉम्बे से आते हैं और मैं भी बॉम्बे से हूँ, तो हमारे तो भाई हो गए ना, तो इस हिसाब से हम कह लेते हैं।
हाँ, हम्म हम्म हाँ। हाँ। अच्छा।
लेकिन एक बात सिंपल सी है कि ईरानी जी को भी पता चल गया है, देखिए प, और पत्रकारों को भी पता चल गया है कि पत्रकार अगर गलत ना होता तो उसको एक जो है, जिस स्मृति ईरानी तो सवालों पर घिर घिर गई थी, टमाटर अगर 200 रुपया बिक रहा है तो ये हम जनता को प्रॉब्लम है, और जब 414 में गैस मिल रहा था तब वो आपको प्रॉब्लम था, तो हम जनता समझ गए ना,
हम्म हम्म हम्म
एक सवाल बनता है कि स्मृति ईरानी टमाटर पर सवाल पूछने पर टमटम टमटमा क्यों गए?
टमटमा गई, क्योंकि वो खुद एक टमाटर बन गई हैं।
टमटमा क्यों? क्यों?
आप 14 में क्या थे आप जानते ही हैं।
क्या टमाटर बन गई है व्यक्तिगत? क्या
व्यक्तिगत नहीं कह रहा हूँ मैं, टमाटर की देखिए मैं 414 रुपये से और सिलेंडर का 1100 साढ़े ग्यारह सौ का सफ़र बता रहा हूँ यार आप, और टमाटर की महंगाई का बता रहा हूँ मैं, क्वालिटी बता रहा हूँ और कुछ नहीं।
नीचे कर लो हम्म तो अब उनके
टमाटर मीन्स देखिए लाल लाल होता है, मैडम भी लाल लाल हो गई हैं, नहीं तो पहले धूल मिट्टी से सड़कों पर सिलेंडर लेके बैठती थी तो धूल मिट्टी लगता था, अब कहाँ लग रहा है?
हम्म
मेरा कहना यह है, ये अब तो नहीं दिख रहा है उनको, सिलेंडर नहीं दिख रहा, महंगाई नहीं दिख रही, दाल नहीं दिख रहा, आटा नहीं, नहीं तो ये आलू प्याज टमाटर का माला पहन के सड़कों पर बैठते थे।
क्या क्या आप क्या आप मान क्या आप मानते हैं कि सुधीर चौधरी तिहाड़ी माना जाता है कि कहीं जाता है है ठीक है है लेकिन क्या आप माने वो कहीं के नहीं रहे ना घर का ना घाट का।
तिहाड़ी माना क्यों जाता है यार, क्या बात करो यार। तो वो धोबी का क्या होता है आगे नहीं बोलूँगा, जनता समझ जाएगी, वो धोबी का हो गया।
आपको लगता है कि अब इनके कुछ समझ आएंगी चीज़ें, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कमेंट कर रहे हैं कि अब इन्हें समझ जाना चाहिए कि पत्रकार की भूमिका रहेंगे, भूमिका में रहेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा बताए बजाय सत्ता पक्ष के।
लेकिन एक बात बताइए सर, पत्रकार की भूमिका में ये रहेंगे कैसे कि 9 साल से तलवे चाट लिए हैं ये लोग, जबान छिल गई है, घिस गई है, तो ये कैसे पत्रकार की भूमिका में रहेंगे ये बताइए
हम्म नहीं लगता अब आपको?
आप। नहीं, मुझे तो नहीं लगता सर। देखिए मैं एक सिंपल सी बात कह रहा हूँ, हम जनता किसकी तरफ ज़्यादातर जो है, हम जनता किसकी तरफ जो है इंसाफ की देख रहे हैं, आप ही लोग की तरफ कि हमारी आवाज़ आप उठाओगे।
हम्म हम्म
ये उसका एग्जाम्पल है ज्योति मौर्य का पति आलोक मौर्य, जो बार बार कहता था कि मैं तो मीडिया में इंसाफ मांगने आ रहा हूँ, मैं मीडिया में इंसाफ मांगने आ रहा हूँ, और आप लोग कवर भी करते थे।
हम्म हम्म
तो इंसाफ हमारा जो जनता का ये लगता था कि ये मीडिया जो है हमारी बात जो है सत्ता को पहुंचाएगी, प्रशासन को पहुंचाती है, लेकिन आज जो है खुद मीडिया ही हमारा सुपारी ले ले रहा है। तो बताइए कि जब मुंसिफी कातिल है तो हम जाए कहाँ?
है नहीं।
मोदी जी कहते सबका साथ सबका विकास सबके साथ इंसाफ।
वो सिर्फ अडानी का साथ दे रहे हैं और जनता का विनाश कर रहे हैं और उसी को सबका साथ और सबका विकास बताते हैं। अडानी का नाम लेने से देखो संसद जो है कार्य, जो प्रणाली है, जो लोकतांत्रिक जिसमें खर्चा होता है जनता का, उसको इन्होंने ठप कर दिया था। अडानी के नाम पर जो है राहुल गांधी की सदस्यता ले लिया था। और ये बताइए कि यही जो रमाशंकर कठारिया कठारिया है ना, जिनका अभी दो साल का सजा हुआ है, आप पत्रकार बंधु अभी जो है बात को छुपा रहे हैं, अभी तक बताइए उनकी सदस्यता गई कि नहीं? मैं आप लोग से सवाल कर रहा हूँ, गई क्या? क्यों नहीं गई? दो साल की सज़ा उसको भी हुई है ना, जानी चाहिए कि नहीं? तो ये इंसाफ हमारे देश में दो तरह का है, समझे कि नहीं? जो मोदी जी कहते हैं भाइयों बहनों मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, और सबको पकड़ छोड़ूंगा मतलब ये है कि बीजेपी में ले आऊँगा पकड़ के, किसी को नहीं छोड़ूंगा। अभी देखिए शरद पवार को भी ले आने की कोशिश हो रही है, उनकी करीबियों पर ईडी की कार्रवाई चल रही है, होनी चाहिए। तो कहीं ना कहीं तो अब मुझे भी लग रहा है कि बार बार शरद पवार कभी इधर कभी उधर कभी मंच पर जा रहे हैं, क्या बात है? अब जनता भी हम पूछेंगे, पूछना तो हमारा राइट राइट्स है।
हम्म। अमेठी के सवाल पर स्मृति ईरानी ने कहा है कि एक तरफ जो है वो युवराज खड़ा है, दूसरी तरफ अमेठी की जनता खड़ी होगी। यानी उन्होंने अपने आप को कह दिया है कि जनता जनता चुनेगी अब किसे चुनना।
देखिए। <laughs> ये <laughs> आप जिनकी बात कर रहे हैं उनका जो है नारा लग रहा है स्मृति ईरानी मुर्दाबाद अमेठी के अंदर।
कहाँ नारा लग रहा है? कहाँ नारा लग रहा है?
अन्य देखिए यूट्यूब में बहुत मिलेंगे, ठीक है, और जनता भी देख लीजिएगा आप लोग यूट्यूब में जाके, नारा लग रहा है।
हैं।
और जो अमेठी की जनता खुद इनको ढूंढ रही है कि तेरह रुपये किलो चीनी देने वाली थी, चीनी क्या हुआ? आप बताइए, तेरह रुपये चीनी का वादा था कि नहीं अमेठी में?
जी बिल्कुल, वो तो फ्लाइंग किस में कहीं वो कह रही है
हाँ जी, तो अभी मिल रहा है कि नहीं?
नहीं मिल रहा।
तो ये तो जनता पूछेगी ना उनसे।
सर, वो तो संसद भवन में कहती हैं कि फ्लाइंग किस किया गया मेरे साथ, फ्लाइंग किस हुआ।
अरे यार वही वो ये दिखाना चाहती हैं कि 142 करोड़ सतासी लाख में एक वही अबला नारी हैं जिनको फ्लाइंग किस के माध्यम से उनकी इज्जत लूट गई, ये दिखाना चाह रही हैं, यही बताना चाह रही हैं ना। ये बताइए मणिपुर के अंदर जो औरतों का जो निर्वस्त्र करके न्यूड परेड कराया गया था, उस पर एक लफ्ज़ नहीं बोल रही हैं ये, फ्लाइंग किस पर बार बार बोल रही हैं, फ्लाइंग किस फ्लाइंग किस। अरे तुमको इस बार ऐसा फ्लाइंग किस देंगे हम जनता कि तुम कहीं नज़र नहीं आओगे, तुम्हारी सीटें नहीं दिखेंगी, इतना हम फ्लाइंग किस लेके बैठे हैं जनता, और जगह जगह से हर पोलिंग बूथ से फ्लाइंग किस मिलेगा इनको, इतना हम प्यार कर रहे हैं।
जनता जनता ही चुन के भेजती है, इसीलिए राहुल गांधी
तो हम तो हम भी फ्लाइंग किस करेंगे ना सबको,
किसको फ्लाइंग किस करेंगे?
जिन जिन्होंने फ्लाइंग किस का रायता फैलाया है।
हम भी करेंगे फ्लाइंग किस, हम जनता हैं, हम ही तो नेता को मोहब्बत में फ्लाइंग किस करते हैं ना।
ऐसा तो कहीं नहीं है ना कि राहुल गांधी हर जगह मोहब्बत की दुकान खोल रहे थे, इसलिए आरोप लग गया कि फ्लाइंग किस।
अब एक अब ऐसी बात कर रहे हैं तो मैं एक बात बता रहा हूँ। देखिए, मनोज तिवारी को जानते हैं, उन्होंने कहा था सारा विपक्ष नामर्द है, कहा था कि नहीं? तो शायद राहुल जी ने सीरियस ले लिया हो और और स्मृति जी को किस कर दिया हो, और स्मृति जी सदन में लगी हो ऐसा नागिन डांस करने कि मैं तेरी दुश्मन, दुश्मन तू मेरा, मैं नागन तू सपेरा, ये चल रहा होगा शायद। नहीं तो मैं तो ये नहीं मानता हूँ कि फ्लाइंग किस देश का मुद्दा है।
हम्म।
मुद्दा तो हमारा युवाओं का रोजगार है, बढ़ती महंगाई है, महिलाएं महिलाओं पर हो रहा अत्याचार है। एक बात बताऊं सर आपको, आप लोग तो पत्रकार बंधु हैं, आप लोग देखते भी होंगे कि जो छोटे-छोटे बच्चे हैं, जो जनता के, जो जो लोअर मिडिल क्लास से नीचे है, वो छियासठ रुपये में एक लीटर दूध नहीं खरीद पा रहा है। जिनके बच्चे छोटे दूध पीते हैं, उनको माँ ज़बरदस्ती रोटी पानी में भिगो कर खिला रही है। भाई मैंने अपनी आंखों से देखा है ये चीज़ें। बताइए, शर्मनाक है ये तो। प्रधानमंत्री को चुल्लू भर पानी में शर्म से डूब के मर जाना चाहिए कि जो आदमी कहा था कि सौ दिन में मैं महंगाई कम कर दूंगा, आज जो बताइए कि जब वो ये बात कहे थे तो उस समय बत्तीस रुपये दूध थी, आज छियासठ रुपये लीटर बिक रहा है। तो इनको चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए सरकार को।